हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ एक बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आए हैं। आज हम bade pane ka suit ki cutting करेंगे। तो बड़े दिन से ये मैसेज आ रहे थे कि आप bade pane में suit ki cutting करना बताएं। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि पैंट प्लाजो या फिर सलवार कैसे कट की जाती है bade pane में। तो आजकल जैसे ट्रेंड है bade pane के कपड़े का, तो यहाँ पे हमने साढ़े तीन मीटर ये कपड़ा लिया है। अगर आप पैंट बनाने जा रहे हैं तो तीन मीटर में भी हो जाएगा। अगर आप सलवार सलवार बनाने जा रहे हैं तो साढ़े तीन मीटर कपड़ा कम से कम आपको चाहिए होगा। तो ये देखिए, इस साइड ये खुला है और दूसरी साइड ये बंद है। ये हमारा 56 इंच पने का कपड़ा है। अगर आप किसी हेल्दी लेडी का सूट भी बनाएंगे इसमें तो बहुत ही अच्छा ये खुला घेरा बनता है। इस तरह आप फोल्ड करके देखिए तो इस तरह ये घेरा आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपका घेरा थोड़ा कम है, इसमें अगर आप कम घेरा रखना चाहते हैं तो आप इस तरह रखिएगा और जो कपड़ा बचेगा वो साइड में बंद वाली साइड में रखिए, खुली वाली साइड से आपने घेरा लगा लेना है। इस तरह आप कम घेरे में सूट बना सकते हैं और साइड वाले कपड़े को कहीं और जगह यूज़ कर सकते हैं सूट के अंदर ही। तो मैं आपको बता देती हूँ, इसका नाप लगा के बताती हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए, तकरीबन चौदह इंच इसका घेरा आ रहा है फोर फोल्ड करने के बाद भी। तो ये बहुत ही खुले घेर का सूट बन जाएगा। अगर बहुत खुली हिप है तो उसमें भी ये डबल एक्सल ट्रिपल एक्सल में भी ये सूट निकल जाएगा। तो यहाँ पे हम इसको पहले फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड हमने किया है इसको कन्नी की तरफ से थोड़ा छोड़ के फोल्ड किया है क्योंकि हमारा जो घेरा है वो थोड़ा कम है। ये देखिए, यहाँ पे हमने साइड में जो फालतू कपड़ा था, जो एक्स्ट्रा कपड़ा था, वो हमने साइड में निकाल दिया है और यहाँ पे अब हमने लंबाई लगा ली है। जितनी भी आप लंबाई लगाना चाहते हैं अपने कुर्ते की उतनी लगा लीजिए। मैंने यहाँ पे 47, 48 के करीब इसको लगा लिया है। यहाँ पे नीचे की तरफ फोल्ड करने के बाद ये 45 इंच रेडी रह जाएगा। तो यहाँ पे इसको हमने ऊपर की तरफ तीरा लगा लेना है। तीरा हम यहाँ पे तकरीबन लगा लेंगे साढ़े छः इंच। साढ़े छः इंच मैंने यहाँ पे तीरा लगाया है। 20 इंच छाती का ये हमारा कुर्ता है। तीरा गला इसमें छोटा बनेगा इसलिए हम तीरा बड़ा लगा रहे हैं। यहाँ पे अब छाती का निशान लगा लेते हैं। अब हमने 20 इंच छाती का निशान लगा लिया है। इस तरफ तिरछा करते हुए अभी साढ़े सात इंच का निशान लगाएंगे। साढ़े सात इंच आर्म होल की हमारी कटिंग होनी है। इस तरह साढ़े सात इंच का निशान लगा लेते हैं और अब इस तरह बॉक्स बन जाएगा। यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्वेश्चनिंग होती है कि बॉक्स कैसे बनाया जाए। तो इस तरह अगर आप बॉक्स बनाएंगे तो बहुत ही परफेक्ट बनता है। सात इंच का हमारा बॉक्स बन गया है। अब यहाँ पे दो इंच का एक निशान लगाते हैं। अगले और पिछले पल्ले की दो इंच की काट डाल देंगे। इस तरह से ये शर्ट की कटिंग हो जाएगी। अब नीचे की तरफ आपने आठ इंच कमर का निशान लगाना है। नीचे की तरफ हम इसमें साढ़े सात से आठ इंच का कमर का निशान लगाएंगे। बीस इंच के बाद जित उन्नीस इंच के बाद जितने भी हिप कमर के निशान लगेंगे वो आठ इंच पे लगेंगे और टोटल चौदह इंच पे हमने हिप लगा दी है और हिप जो है हमारी वो इक्कीस इंच है। तो अब हम इसको इस तरह नाप लेंगे, जो हमारी कमर है वो अठारह इंच है। इस तरह अब हमने निशान लगा दिए हैं। अब निशानों को इस तरह आपस में मिलाते हुए इस तरह आपने एक लाइन बना देनी है और दो इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसका कटिंग मार्जिन रखना है। दो इंच का हमारा कटिंग मार्जिन हो जाएगा। अब इसकी कर लेते हैं कटिंग। कुर्ता कट करने का ये बड़े पने में सबसे बेस्ट तरीका है। अभी आपको मैंने समझा दिया है कि अगर आपका घेरा है तो पूरा लगा लीजिए, अगर आपका घेरा कम है तो आप इसको इस तरह फोल्ड करके लगाइए। जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है आपका उसको आप बाहर की तरफ छोड़ दीजिए। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। अब देखिए शर्ट की कटिंग हमारी हो चुकी है। इस तरह हमने इसको कट कर लिया है। अब यहाँ पे हम ऊपर वाली चेस्ट, अपर चेस्ट की कटिंग डाल लेंगे इसके अंदर। डेढ़ इंच की अपर चेस्ट की कटिंग आपने कर लेनी है और ये कटिंग सिर्फ फ्रंट वाले पीस में होगी, बैक वाले पीस में इसको नहीं करना होता। इस तरह पहले निशान को बना लेते हैं। अब लीजिए शर्ट की कटिंग हमारी हो गई है। अब हमने यहाँ पे पहले बाजू निकाल लेनी है। बाजू भी आपने कन्नी वाली साइड से ही निकालनी है। कन्नी वाली साइड से आपको जितना भी बाजू का आर्म होल चाहिए उतना आप इसको फोल्ड कर लीजिए और लंबाई लगा के इसकी कटिंग कीजिए। अब हमने इसको फोल्ड कर लिया है। हमारा नाइन इंच आर्म होल है। नाइन इंच के हिसाब से हमने यहाँ पे इसको कट करना है। यहाँ पे साढ़े तीन इंच का पहले डाउन लगा लेते हैं। डाउन लगाने के बाद यहाँ पे अब नाइन इंच का आर्म होल लगा लेंगे और अब नीचे की तरफ हमने जितनी भी लंबी रखनी है बाजू उतनी लगाइए और घेरा लगाइए और फिर इसकी कटिंग कर दीजिए। अब देखिए इसकी मार्किंग हमने कर ली है। अब कटिंग कर लेते हैं। मैं थोड़ा घेरा खुला कट कर रही हूँ बाजू का, क्योंकि इसमें हम थोड़ी सी डिज़ाइनिंग करेंगे। तो ये बाजू की कटिंग भी अब हो गई है, शर्ट की कटिंग हो गई है। अब बारी आती है सलवार की। तो यहाँ पे ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है पहले इसको निकाल देते हैं। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हमारा यूज़ हो जाएगा गले में या फिर कोई डिज़ाइनिंग में, जहाँ भी आप करना चाहते हो। इसको पहले साइड में रख लेते हैं। अभी हम सलवार की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे बड़े पने में सलवार की सबसे बेस्ट वाली कटिंग मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे कपड़े को आपने पहले इस तरह रख लेना है और जितना आपको पौंचा रखना है, यानी कि जितना आपको पल्ला रखना है उतना इसको फोल्ड कीजिए। तकरीबन छः से साढ़े छः इंच इसको फोल्ड करेंगे। यहाँ पे हमने खुली वाली साइड से इसको फोल्ड करना है, बंद वाली साइड में हम इसमें म्यानी डालेंगे। अब आप इसको नाप लीजिए। नाप के इसको मैंने फोल्ड कर लिया है। अब हम नीचे की तरफ इसकी जो लेंथ है वो लगाएंगे। अब हमने लेंथ है जो वो लगानी है। ऊपर की तरफ हम बेल्ट का सात इंच छोड़ के अपनी लेंथ कंप्लीट कर लेंगे।
अब हमने यहाँ पे 38 इंच सलवार की लंबाई रखनी है तो तीन इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। तो यहाँ पे 41 का हमने निशान लगा लिया है। 41 के निशान में अब हम यहाँ पे पौंचा रख लेंगे। छः इंच हमारा पौंचा रेडी है तो डेढ़ इंच आप इसमें एक्स्ट्रा जोड़ लीजिए। जितना भी आपका पौंचा रेडी होगा, डेढ़ से दो इंच आपने इसमें एक्स्ट्रा रख लेना है और यहाँ पे ये पौंचा इस तरह बन जाएगा। अब ऊपर की तरफ से हमने इसमें क्रॉच एरिया लगाना है। अब पहले इसका घेरा देख लीजिए, ये घेरा भी थोड़ा कम है, इक्कीस से बाईस इंच आ रहा है, लेकिन इतना घेरा नहीं रखना है, हमने घेरा थोड़ा ज़्यादा रखना है। तो यहाँ पे हम म्यानी डालेंगे। तो म्यानी डालने के लिए हमने जो क्रॉच एरिया है, नॉर्मल क्रॉच एरिया हमने ग्यारह से बारह इंच रखना होता है, लेकिन हम यहाँ पे पंद्रह इंच का क्रॉच एरिया लगा लेंगे, जिससे जो हमारी म्यानी है वो इजीली डल जाएगी। अब हमने पंद्रह इंच के ऊपर एक निशान लगा लेना है। अब हम वो पंद्रह इंच के निशान को नीचे वाले पौंचे के निशान से ऐसे मिला देंगे और इसकी कर देंगे कटिंग। म्यानी डालने का आपको मैं सबसे आसान तरीका बताऊंगी। इसमें इसी कपड़े में से ऐसे म्यानी डल जाएगी, आपको अलग से म्यानी कट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हमने पहले इसकी कटिंग कर देनी है, जैसे जैसे हमने इसकी मार्किंग की है। अब इसकी हमने कटिंग कर ली है। जो नीचे वाला हिस्सा है उसको इस तरह हमने कुंदे की तरफ से मिलाते हुए इसके ऊपर रखना है और नीचे की तरफ आप देख लीजिए जहाँ पे कपड़ा ये कंप्लीट हो जाए उसको इस तरह रख लीजिए और ऊपर की तरफ से जो ये कपड़ा एक्स्ट्रा बच गया है, अभी देखिए म्यानी डालने का तरीका आप देख लीजिए। ये कपड़ा जो हमारा बच गया है इसको आपने डबल फोल्ड करना है और जहाँ पे नीचे कपड़ा ख़त्म होता है, यानी कि जहाँ पे भी नीचे का कपड़ा ख़त्म होता है वहाँ तक आप इसको फोल्ड कर दीजिए, तो ये आपकी म्यानी डल जाएगी और आपका घेरा भी कंप्लीट हो जाएगा। और बहुत लोगों को म्यानी डालने में प्रॉब्लम होती है, तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आपने इजीली इसको इस तरह पहले फोल्ड करके रख लेना है और कटिंग कर लेनी है। अब यहाँ पे भी एक निशान बना लीजिए, नीचे वाले कपड़े के बराबर आपने निशान को बना लेना है और इसको पहले कट कर लेना है। अब आप ऊपर की तरफ ये जो हमारा क्रॉच एरिया है इसको लगा लीजिए, ग्यारह से बारह इंच जो भी क्रॉच एरिया आप लगाना चाहते हैं उसको लगाइए। और ये जो एक्स्ट्रा हमारा तिकोन बना हुआ है, कोना है जो एक्स्ट्रा वाला, इसको हम यहाँ पे मिला देंगे। अब हमने इसको पहले इस तरह मिला देना है और इसकी कर देनी है कटिंग और नीचे से भी कट कर देंगे इसको। और ये जो हमारा फोल्डिंग वाला कपड़ा था मैनी वाला, उसको भी आपने कट कर देना है और यहाँ से डबल कपड़ा है इसको भी सिंगल कर देना है। और नीचे के हिस्से में भी हमने कटिंग कर दी है और एक्स्ट्रा कपड़ा भी निकाल लिया है। इस तरह हमारी सलवार की सारी कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पे कट नहीं करेंगे नीचे वाले हिस्से को, यहाँ पे एक छोटे-छोटे कट्स लगा देंगे और एक सिलाई लगाकर ही इसको कंप्लीट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए सलवार की कटिंग भी हमारी हो चुकी है और यहाँ पे आपने अब बेल्ट निकाल लेनी है। इजीली हमारी ये साढ़े तीन मीटर कपड़े में बहुत ही अच्छा सलवार सूट कट कर रेडी हो गया है। और अब इसको नॉर्मल तरीके से हमने सिल लेना है और जो हमारी बेल्ट है वो हम अपने हिप के हिसाब से निकाल लेंगे। कपड़ा भी मेरे पास काफ़ी बचा हुआ है।
अब यहाँ पे हिप के हिसाब से आपने बेल्ट लगा लेनी है। जितनी भी आपकी हिप है उसमें आपने चार इंच और जोड़ लेने हैं और यहाँ पे सात इंच हम इसका, इसकी चौड़ाई रखते हुए इसको कट कर लेंगे। यहाँ पे हमारी जो हिप है वो तकरीबन हमारी बाईस इंच है, तो हम यहाँ पे तकरीबन छब्बीस इंच की बेल्ट कट करेंगे। तो इसको पहले मैं पूरे में ही कट कर लूँगी, बाद में इसकी कटिंग कर देते हैं एक्स्ट्रा कपड़े की। सात इंच हम इसकी पहले इस तरह चौड़ाई लगाएंगे और इसकी कटिंग कर देंगे। अब कटिंग करने के बाद जितनी भी आपकी हिप है उतनी रखिए और इसको आप इस रेडी कर लीजिए। तो लीजिए यहाँ पे हमने पूरी कटिंग कर ली है, फिर भी हमारा ये कपड़ा बच गया है। आप इसको इस तरह कट करेंगे तो साढ़े तीन मीटर में आपका बहुत ही सुंदर सूट कटता है। अगर आप प्लाजो की कटिंग करना चाहते हैं तो तीन मीटर में भी ये कटिंग हो जाएगा। यहाँ पे आप पूरे घेरे का जैसे बड़े नाप का भी अगर कट करना चाहते हैं तो इतने कपड़े में ये बन जाता है। आपको हमारा ये कटिंग करने का तरीका कैसा लगा है आप हमें बताइएगा ज़रूर। और जिन लोगों को कंफ्यूजन होती थी बड़े घेरे का सूट कट करने में, उनके लिए ये बेस्ट वीडियो है। आप अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, जो लोग स्टिचिंग करना सीख रहे हैं उनके साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching this video. आगे हम किसी नए डिज़ाइन के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।